परम पराजित परमवीर, ये तूने क्या किया भाई? यार तूने अच्छा नहीं किया। क्यों ऐसा किया परमवीर? बार बार मन में बहुत बददुआएं निकल रही हैं। नमस्कार और आदाब दोस्तों, मैं यूएस खान। दोस्तों आज मैं आपको अपने मन की बात बताने जा रहा हूँ, ये साझा करने जा रहा हूँ। दोस्तों मेरे साथ एक बड़ी नाइंसाफ़ी पुलिस कमिश्नर परमवीर महाराष्ट्र ने की है। दोस्तों मन की बात कहाँ से शुरू करूँ? चलो यार वहीं से शुरू करूँ जहाँ से मेरे सपने को जगाया मेरे एक शुभचिंतक दोस्त ने, जिसने आकर मुझे गुड न्यूज़ देता था। दोस्तों इतना तो याद है मुझे कि पिछले महीने वह मेरे पास सुबह सुबह आया था और बोला था, यूएस भाई कहो कैसे हो भाई? मैं बोला भाई ठीक हूँ। इससे पहले कि मैं उसे लॉकडाउन और अपनी बेरोज़गारी का दुखड़ा सुनाता, वह मुझसे बोला, यूएस भाई क्या तुम्हें पता है? मैं बोला भाई क्या? वह प्रश्नवाचक चिन्ह जैसा मुंह बनाने बनाते हुए बोला, यार रिपब्लिक चैनल वाले ने, यानी कि रिपब्लिक चैनल का जो editor and chief Arnab Goswami है, अरे वही अपना पूछता है भारत वाले ने पाँच सौ रुपये सभी दर्शकों को देने शुरू कर दिए हैं जो उनका टीवी प्रोग्राम देखता है, और तुझे भी बहुत बड़ा, तू भी बहुत बड़ा फ़ैन है Arnab Goswami जी का, जब देखो तू उनका ही प्रोग्राम देखता रहता है, तू भी अपना अकाउंट भेज दे भाई ऑनलाइन। उसकी ये बात सुनकर मैंने अपने मन की जिज्ञासा जागी। जी हाँ दोस्तों, मेरे मन में बहुत बड़ी जिज्ञासा जागी और उसने मुझे पाँच सौ रुपये महीने के रोज़गार का बैठे बिठाए सपना दिखा दिया। मैं बहुत खुश था। बस फिर क्या था, हमने अपनी ज़ीरो खाते वाली पासबुक उठाई, जिसे, जी हाँ दोस्तों, वही ज़ीरो वाली खाते वाली जिसमें पंद्रह लाख रुपए मोदी जी ने देने का वादा किया था। कई बार इसे एंट्री भी करा कर लाया, लेकिन वही बैलेंस ज़ीरो खाता आता रहा। फिर भी दोस्तों मैंने अपनी इस पासबुक को धूल नहीं जमने दी। मैं बार बार हर महीने ले जाता हूँ और उम्मीद आज भी है मुझे, मेरे मोदी जी मुझे पैसे ज़रूर देंगे। खैर दोस्तों मुद्दे की बात पर आता हूँ। रिपब्लिक चैनल दर्शक रोज़गार योजना। दोस्तों सर्वप्रथम मैं आपको ये ज़रूर बताऊंगा कि मैं रिपब्लिक चैनल का इतना बड़ा पक्का फ़ैन क्यों था। भाई इस सच्ची बात को, जी हाँ दोस्तों, मेरे मन की जो सच्ची बात है वो मैं आपको बता दूँ, Arnab Goswami जी का फ़ैन मैं क्यों था। दोस्तों ये बात मैंने आज तक किसी को साझा नहीं की, पर मैं आप लोगों से ये साझा कर रहा हूँ। वो ये कि बचपन में मुझे मदारी का खेल का बड़ा शौक़ था। जब भी मदारी का खेल देखने के लिए मेरे गांव में कोई आता तो मदारी गुड़गुड़ी एक हाथ में बजाता हुआ और दूसरे हाथ में बंदर की रस्सी लेते हुआ आता दिखता था। तो सबसे पहले मैं ही मदारी के मजमे में सबसे पहले और सबसे आगे नज़र आता था। लेकिन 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 जब मैं किशोर अवस्था में आया तो अचानक भारत का कानून बना कि जानवरों का खेल दिखाने वाले सभी इंटरटेनमेंट पर प्रतिबंध लगा दिया गया। सरकार ने ये सारे सर्कस और मदारी के खेल बंद कर दिए। यार मेरे बचपन का शौक को इतना झटका लगा, मन उदास था और मैं बड़ा परेशान था। अचानक मेरे बड़े भाई दिल्ली से एक डिश चैनल टीवी उठाकर लाए। मेरे लिए टीवी कोई नई चीज़ नहीं थी, पड़ोस में एंटीना वाला टीवी देखता था, उसमें बस वही राष्ट्रीय चैनल दूरदर्शन दिखते थे, वो कुछ मुझे ख़ास नहीं अच्छे लगते थे। सांस्कृतिक प्रोग्राम बोरियत वाले प्रोग्राम होते थे, लेकिन डिश चैनल में मैंने चैनल की भरमार देखी, उसमें एक रिपब्लिक चैनल को अचानक मेरी नज़र पड़ी तो मुझे लगा कि बस यही वो चैनल है जो मेरे बचपन का खोया हुआ एंटरटेनमेंट मुझे वापस दे सकता है। सर्वप्रथम मैंने जब Arnab Goswami जी को देखा तो मुझे उनके अंदर, जी हाँ दोस्तों, बंदर और मदारी दोनों के रूप दिखे। बस फिर क्या था, जब से लेकर आज तक मैं उनका पक्का फ़ैन बना हूँ। लेकिन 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 दोस्तों, Arnab जी की वो रोज़गार योजना पाँच सौ रुपये देना चाहते थे तो अचानक उदय ठाकरे सरकार ने और पुलिस कमिश्नर परमवीर ने मेरे बचपन के शौक़ को छीन लिया। और जो दर्शक रोज़गार योजना थी, जी हाँ दोस्तों, जिस जो मेरे हाथ में आते आते पैसे वो रह गए। बहुत नाइंसाफ़ी है परमवीर पुलिस कमिश्नर, तूने ये क्या किया। मोदी जी, मोदी जी इसे कभी माफ़ नहीं करेंगे। कसम है मुझे मोदी भक्ति की, मैं और मेरे साथी तुझे श्राप देते हैं, ऐसा श्राप देंगे, ऐसा श्राप देंगे जो राम जन्मभूमि के फैसले में के दौरान आधी रात को हाई कोर्ट के जज का ट्रांसफ़र करा दिया था। याद है? याद है? नहीं याद है तो सुन ले परमवीर, मेरे साथ, मेरे साथ, मेरे साथ याद दिलाएगा तुझे, याद दिलाएगा तुझे पूरा भारत। परमवीर सुन ले, मुझे कसम है, मुझे कसम है।
खराब कर देना।